ਇਰਾਕ ਤੋਂ ਰਿਹਾਅ ਹੋ ਕੇ ਆਈਆਂ ਨਰਸਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉੱਥੇ ਫਸੇ ਹੋਰ ਲੜਕਿਆਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਆਸ ਬਚ ਗਈ ਹੈ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਜਤਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਮਨਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਉੱਥੇ ਬੰਦੀ ਬਣਾਏ ਗਏ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵਿਆਜ ਤੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਬਾਹਰ ਭੇਜਿਆ ਸੀ, ਪਰ ਇਰਾਕ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦੀ ਬਣਾਏ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਅਤਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਨਰਸਾਂ ਰਿਹਾਅ ਹੋ ਕੇ ਆਈਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸੰਪਰਕ ਵਿੱਚ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਬਾਕੀ ਨੌਜਵਾਨ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸੰਪਰਕ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ। ਉਹਨਾਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਜਤਾਈ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਗੰਭੀਰਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਹੀ।
पिछली जून को उनको बंदी बना के रखा गया है। पंद्रह तारीख से उसकी कोई फ़ोन पता, कोई लापता, कोई पता नहीं है उनका। फिर अपन लोग सरकार को भी दो बार जा चुके हैं, उन लोगों को भी कोई बातों से बात कर देते हैं, टाल देते हैं, उनका कोई अब अभी तक भरोसा नहीं है। दूसरा कोई Kerala की और नर्सें थे, उनका पता करके वो आ चुका आने वाली है, लेकिन आज तक अभी तक भी आज तो बीस पच्चीस दिन हो गए, अपने लड़कों का कोई पता नहीं है किधर बंदी बनाया, किधर है, किधर रखा उन लोगों को, किधर नहीं है।
हम दो बार सुषमा स्वराज जी से मिल चुके हैं इस इस मसले के बारे में, लेकिन अभी तक हमें कोई सॉलिड आंसर उनकी तरफ से नहीं मिला कि उन्होंने हमारे लिए क्या किया या फिर हमारे बच्चे कब लौटेंगे। ऐसा कुछ भी कोई भी सॉलिड आंसर हमें नहीं मिला। आज जैसे ये 46 nurses वापस आई हैं, तो जैसे ये खबर सुनी इससे खुशी तो हुई है, तसल्ली भी हुई है कि अगर ये वापस आई हैं तो हमारे बच्चे भी वापस आएंगे। लेकिन मैं बात फिर से वही है कि ये तो कॉन्टीन्यूसली कांटेक्ट में थी, लेकिन हमारे बच्चे तो पिछले 20 दिन से कांटेक्ट में भी नहीं है।
ਤੇ ਉਧਰ ਇਰਾਕ ਤੋਂ ਨਰਸਾਂ ਦੇ ਰਿਹਾਅ ਹੋਣ ਮਗਰੋਂ ਭਾਰਤ ਪਹੁੰਚਣ ਉੱਤੇ ਸਿਆਸਤਦਾਨਾਂ ਨੇ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਪ੍ਰਗਟਾਵਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਭਾਜਪਾ ਦੇ ਆਗੂਆਂ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਇਸ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਦੱਸਿਆ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਕਾਂਗਰਸੀ ਆਗੂਆਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ Kerala ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਲਗਾਤਾਰ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੇਰਾ ਲਾ ਕੇ ਨਰਸਾਂ ਨੂੰ ਰਿਹਾਅ ਕਰਾਇਆ, ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ Punjab ਦੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਛਡਾਉਣ ਲਈ Punjab ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੇਰਾ ਲਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ।
जो नर्सें वापस आ गई बहुत अच्छी बात है, बहुत खुशी की बात है। Kerala की नर्सें वापस आई हैं, अभी Punjab वाले वहाँ फंसे हैं, वो भी आए, उनके लिए भी कोशिश होनी चाहिए और उसके लिए जो भी कोशिश चाहे वो सुषमा स्वराज कर रही हो और चाहे जो हमारे जो मुख्यमंत्री हैं कांग्रेस के Kerala के, उन्होंने जिस तरह का प्रयास किया कि तीन दिन बिल्कुल दिल्ली बैठ गए, रात दिन एक कर दिया उन्होंने और कोशिश करके उन नर्सों को वापस लाने के लिए पूरी कोशिश की, पूरा जोर दबाव डाला केंद्र सरकार पर, तो वो आ रही हैं। अब Punjab के मुख्यमंत्री को भी इसी तरह की कोशिश करनी चाहिए कि Punjab के लोग भी आवें और Punjab के लोग हमारे भाई हैं, वो भी लौटें। यही सारी कोशिश हम लोगों की होनी चाहिए। इस मामले में मिलजुल के हम लोगों को प्रयास करना चाहिए कैसे हमारे भाई और बहनें जो वहाँ हैं इराक में वापस आएं।
हमें गर्व है, हर्ष है, अत्यंत हर्ष है कि हमारे नागरिक वापस लाए जा रहे हैं। हमें दुख भी है बहुत कि बहुत सारे और ऐसे जीवन, ऐसी नागरिक अभी तक उस देश में, उस इलाके में हैं। हम आशा ही नहीं करते, विश्वास करते हैं कि जल्द से जल्द बिना किसी विलंब के उनको भी लाया जाएगा, नहीं तो बहुत बड़ा एक मुद्दा बन सकता है वो भी। साथ साथ हम चाहेंगे कि कम से कम एक उच्च स्तर पे सरकार विपक्ष के जो उच्च स्तरीय नेता हैं उनसे शेयर करे कुछ हद तक कि किस आधार पे किस प्रकार से ये हो रहा है और किसी प्रकार से भारत की संप्रभुता और भारत की नाम और शक्ति पे कॉम्प्रोमाइज नहीं हुआ है।
जो भारत की nurses वहां पर फंसी हुई थी, भारत सरकार ने सफलतापूर्वक उनको सुरक्षित भारत पहुंचाया है। मैं प्रधानमंत्री जी का, भारत सरकार का, अपने विदेश मंत्री जी का अभिनंदन करता हूं और सारे पदाधिकारियों का। भारत सरकार इसी प्रकार से काम करती है। हर भारतीय की सुरक्षा उसके लिए प्राथमिकता है।
देखिए, ये बहुत बड़ी सफलता है भारत सरकार के लिए और इस देश के लिए भी, क्योंकि देश के लोग चिंतित थे। हमारी 46 nurses जो सेवा के लिए गई थी और आईएसआईएस के जबड़े में फंस गई थी, और ये बहुत बड़ी बात है कि उनके यहाँ से निकाल कर लाना, इसके लिए मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को और विदेश मंत्री सुषमा स्वराज जी को बहुत बधाई देता हूं। और जिस तरह से सरकार ने परफॉर्म किया है, इसकी भूरी भूरी प्रशंसा हमारे विरोधियों ने भी की है।
जो Kerala की नर्सें आई हैं, वो मैं उसका स्वागत करता हूं। और अभी तो वहां बहुत लोग फंसे हुए हैं और स्थिति वहां विकट है और लगभग मतलब पूरे Best एशिया में करोड़ों लोग काम कर रहे हैं। तो इसलिए ये nurses नहीं और लोग भी वहां फंसे हुए हैं, उनको सबको निकालने का सारा रास्ता जो है वो कोशिश करके निकालना चाहिए।
ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਸੱਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ।
ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਆਓ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਤੇ ਵੀ ਜੁੜੋ। ਆਪਾਂ ਮਿਲਾਂਗੇ Facebook ਤੇ, ਅਸੀਂ ਦਿਖਾਂਗੇ YouTube ਤੇ, ਸਾਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰੋ Twitter ਤੇ। ਖਬਰਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਦਿਨ ਰਾਤ।